अज मैं आपको नाइरा सोट की कटिंग करना सिखा रही हूं ठीक है तो नाइरा सोट की जो कटिंग है। उसका नाप यहां रखो तो यह जो हैं, सबसे पहले हमने बॉडी काती है एसके ठीक है, तो बॉडी लेनी है हमने 14 इंच तो 14 इंच जो है हमारी यहा है तो यह इसको भी सोंग करना है हमने तो इसको हमने 1 इंच ज्यादा रख रहे हैं तो इसलिए 15 इंच क्योंकि यह सिलाईहट के साथ ही इसमें आ जाएगा तो 15 इंच लेंगे तो क्या करना है सबसे पहले इसको double कि इसको हमने लेना है इसको 15 इंच 15 मिंच की कटिंग करेंगे 14 इंच तक त्यार रह जाएगा कर देंगे 15 इंच 15 इंच का एक बटा दो भाग हो गया सबस्क्राइब इंच ठीक है तो सबसाथ हो गया हमारा यहां पर ठीक है तो सबसाथ और यहां से बिसको स्ट्रेट कर लेते हैं अज़साथ का भाई सबस्क्राइब बॉक्स बना देना इससे जो फिटिंग बिल्कुल पर्फेक्ट आती है कि इसके बाद चाती तो हमने इसका गुलाई के लिए थोड़ा सब ज्यादा लेना है कमर कितनी है कमर हमने इसकी तीश ले दियूं मैं फ्रॉक है क्योंकि और आगे हमें डेड़ इंच टेक्स्ट्र ले दियूं इसको क्या करना है अब यह कमर लाइन आगे और यह एक्स्ट्र शिलाई हाग यहां से लेना हमने कोने से एक इंच गुलाई के लिए यह गुलाई हो गए हमारी ठीक है इसका हमारा कट जायेगा और यह नौर्मली आजाएगा यहां से ठीक है तो यह जो गुलाई है यहां तक आई है तो यहां से हमने इसकी कमर लाइन को ड्रॉ करना है यह कमर ओ चाती की लाइन को यह ओगे हमारी फ्रेंट साइट और यह और गल्य का डिजाइन जो है आपका सी मैसे बनेगा जैसे इसकी डिजाइन इंगे ठीक है इसको आप आदा-दा इंच के पर्क में काट भी सकते हैं और ऐसे भी कपड़ा लगा सकते हैं जैसे ब्यापने जगाना है को 사람 कि अभी हमने लेना आप होनें में प्रंट साइद लिकाट आट के बाद हमने इसको क्या करना है ऑफके और इसको रखना एंगा कि अहीं कि प्रश्क करना है यहां से कंपड़ा तो बेच्टों पर डिजाइन निक्री आ लेख है और इसको रखना आगे इसको बराबर रखना, इसको कपड़ा बजा सकते हैं थोड़ा से, इस प्रंट साइड को उठाके बैक साइड में रखना है, सेम जितना भी ये बैक साइड का है, ये प्रंट साइड है और ये बैक साइड है, सेम इतना ही हम इसको काट देना है कि यह हमने इसको काट देना है अब बैक लेला कितना रखना है इसकी चोड़ाई और चार इंच की लंबाई ठीक है तो डाई का अगर गले का डिजाइन जादा चोड़ाना करना हो तो डाई भाई डाई का एक बॉक्स बिनाना है और उसमें गुलाई करने है इसको डवल कपड़ा लेना है ठीक है डवल कपड़ा है और इसका कम से कम हमने घेरा लेना है जो इसकी लंबाई है वो 44 इंच के लिए रहे तो त्यार 42 तक हो जाएगी तो इसको हमने 14 इंच का जो आप उपर हमने बॉड़ी काट ही है तो बॉड़ी काटने के बाद हमने क्या करना है इसको 30 इंच का काटने है 30 इंच के इसकी लेंथ काटने है तीस पे मार कर लगा हर जग है लगाओ जल्दी करो अब है घेजी के लिए कपड़ा रख लगा है तो इसको काट मतलब यह जो है ना डबल कपड़ा लेना पहले ठीक है डबल के बाद इसको चार्श करना है ठीक है तो यह होगा हमारे वाजू के लिए तो बाजू के लिए तो बाजू के लिए अच्छ चैनल आधा इंच की हमने ऊपर का हिसा करना है और शे इंच का हमने नीचे को फ्रीन के लिए कपड़ा लेना ठीक है तो च्छाती उसकी है बतेस की च्छाती बतेस इंच यहां से ले ले लेना हमने दो इंच एक्स्ट्रा और यहां मारका है इसको आगे की साथ मिला देना जो पिछे खाय है जो पिछे खाय है तो इससे क्या होता है यह हमारा कि इसको आगे से यहां पर सेट करना है तो पूरी वाजो आजाएश ठीक है ठीक है और यह गल्ले की उड़ेवाद है इस नाइरस उठकी का कटिंग जो है कंप्लीट हो गई है इसलिए अब पर आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करना सेर करना और सबस्क्राइब करना थैंक्स